अब हम बात करेंगे आज वाइट बैलेंस के एक बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर के बारे में, जिसे कहा जाता है वाइट बैलेंस ब्रैकेटिंग, या फिर आप कह सकते हो white balance shift. By the way, white balance bracketing और शिफ्ट ये दो अलग चीज़ें हैं, पर जो सेटिंग है वो एक ही जगह पर है। वाइट बैलेंस शिफ्ट का मतलब क्या है? देखिए, जब भी आप कोई फ़ोटो कैप्चर करते हो और वहाँ पर जो है एक कलर कास्ट छोटा सा आता है। फॉर एग्जांपल, आपने ऑटो वाइट बैलेंस में जो है फ़ोटो कैप्चर की और ऑटो वाइट बैलेंस में फ़ोटो कैप्चर करते वक्त आपको जो है ट्यूबलाइट आपने यूज़ की थी, घर की ट्यूबलाइट्स, और उसमें जो है फ़ोटो में थोड़ा सा ग्रीन टोन आ गया, ग्रीन टोन पकड़ लिया। जब ऐसा टोन पकड़ जाता है तब आपको क्या लगता है कि यार ये ग्रीन ग्रीन क्यों लगता है? देखिए, आपको जो आपकी आंखों से दिखता है वो प्रॉपर प्योर वाइट ट्यूबलाइट होती है, पर उसके ट्यूबलाइट के अंदर भी थोड़ा सा ग्रीन टिंट रहता है जो हमें हमारी आंखों से नहीं दिखता है, क्योंकि हमारी जो आंखें होती है थोड़ा सा जो कलर आप देखते हो उसे करेक्ट कर डालती है, और इसकी वजह से आपके camera के अंदर तो वैसा कोई सिस्टम नहीं है कलर करेक्ट करने का, और जिसकी वजह से जब भी वो फ़ोटो कैप्चर होता है तब उसमें जो है थोड़ा सा ग्रीन टिंट आ जाता है। और उस ग्रीन टिंट को निकालने के लिए आपको वाइट बैलेंस शिफ्ट का ऑप्शन सेलेक्ट करना होता है। आपको आपके camera के मेनू में जाना है, वाइट बैलेंस शिफ्ट के अंदर जाना है और वहाँ पर जो है ग्रीन के सामने वाला जो शेड होता है वो होता है मैजेंटा। आपको बस ग्रीन के सामने वाला जो पॉइंट है वो पूरा का पूरा एक ग्राफ बना दिया है, ठीक है, एक प्रॉपर ग्राफ है, बहुत सारे उसमें पॉइंट्स है, ठीक है। ग्रीन के सामने मैजेंटा है, ब्लू के सामने रेड है, पूरा का पूरा ग्राफ है। अभी मुझे चाहिए कि ग्रीन के सामने वाला जो पॉइंट है, अगर मुझे लग रहा है थोड़ा सा ही टिंट है तो मैं तीन पॉइंट जाऊंगी, अगर मुझे ज़रा ज़्यादा ग्रीन टिंट है तो मैं चार पॉइंट, पाँच पॉइंट, छः पॉइंट तक जो है मैजेंटा टिंट में चली जाऊंगी। जैसे जैसे मैं टिंट बढ़ाती हूँ वैसे वैसे ग्रीन निकलते जाएगा और जो है मजेंटा कलर आते जाएगा, और वैसे करके हमारा जो फ़ोटो है उसमें से वो ग्रीन टिंट एकदम ही चला जाएगा। इसका ध्यान रखना है कि आप ज़्यादा अगर मजेंटा का पॉइंट बढ़ा दोगे तो फिर आपके फ़ोटो में पिंक टोन आ जाएगा। तो ये चीज़ों का भी आपको ख्याल रखना है कि ज़्यादा टिंट को यूज़ नहीं करना है, बहुत ही प्रिसाइजली आपको ऊपर या नीचे जाना पड़ेगा। वैसे ही अगर कोई भी सिचुएशन में बहुत ज़्यादा रेड टोन है, होता है ना शादी के मंडप में ऊपर अगर लाल कलर का रखा है तो फ़ोटो जो आप खींचते हो उसमें बहुत ही रेड रेड लगता है। ये रेड टोन को निकालने के लिए भी आपको अपोजिट डायरेक्शन में जाना है, ब्लू में। जैसे ही आप ब्लू की तरफ जाते हो आपको रेड टोन निकलने लगता है और आपको थोड़ा ब्लू मिलेगा। पर अगर आप थोड़ा और ब्लू की तरफ जाओगे थोड़ा सा ना ब्लूइश ब्लूइश फ़ोटो लगता है, मतलब ये जो स्किन है वो थोड़ी सी पिंक और यहाँ पे थोड़ा सा ब्लू, ऐसा थोड़ा सा कास्ट आ जाता है। तो इसकी वजह से आप जो है ब्लू भी बढ़ाइए और जो है थोड़ा ग्रीन भी बढ़ाइए, मतलब ये पूरा ग्राफ के अंदर आपका वो पॉइंट आप कहीं पर भी रख सकते हो। तो ब्लू और ग्रीन के बीच में जो बहुत सारे पॉइंट्स हैं वहाँ पे जो है आप आपका पॉइंट सिलेक्ट कीजिए, जिसमें आपको दिखेगा वहाँ पे ग्रीन फाइव और ब्लू थ्री, ठीक है, वहाँ पे बी थ्री जी फाइव ऐसे लिख के आ जाएगा। इसका मतलब है पाँच पॉइंट हम लोग ने ग्रीन के बढ़ाए हैं और तीन पॉइंट हम लोग ने ब्लू के बढ़ाए हैं। और ये करने के लिए, ये करने के वजह से आपका वो जो रेड टोन है वो चला गया है। और वो रेड टोन इसलिए चला गया है क्योंकि हम लोग ने थोड़ा ग्रीन डाला, थोड़ा ब्लू डाला और रेड की मात्रा थोड़ी सी कम हो गई दिखने में। अब वो फोटो में थोड़ा वो जो रेड टोन है वो थोड़ा निकल चुका है। ये सारी चीज़ें करने की वजह से आपके फ़ोटो में जो वो थोड़ा सा टिंट या कास्ट आता है, जो आपको कस्टम वाइट बैलेंस एकदम प्रिसाइशन प्रॉपर मिलेगा, प्रॉपर कलर्स मिलेंगे। पर कभी-कभी हर बार हम कस्टम वाइट बैलेंस नहीं यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा camera के अंदर ही अगर सेट कर देना हो तो आप जो है White Balance Shift का ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हो और अपने हिसाब से थोड़ा बहुत टोन ऊपर नीचे करें। ख्याल रखिए, खास करके ध्यान रखिए, अगर टिंट थोड़ा ज़्यादा भी ऊपर नीचे हो गया तो सारे फ़ोटोज़ में magenta tone, blue tone, green tone घुस जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये सारी मिस्टेक्स यूजुअली होती है। मेरे से भी जब हम लोग स्टार्टिंग में यूज़ करते थे तो ये मिस्टेक काफ़ी बार होती थी कि फ़ोन की, कि जो camera की स्क्रीन है उसमें कुछ दिखता था और फिर जो हम लोग प्रॉपर जब टीवी स्क्रीन में देखते थे, हमारे मॉनिटर में देखते थे, थोड़ा सा टिंट ज़्यादा दिखता था। तो ये जो गलतियां हैं वो होती रहती है, तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस में और थोड़ा सा प्रिसिशन में आना चाहिए, ठीक है। तो आपको उसका ध्यान रखना है।
जिन जिन लोगों को भी जो है Photography और Cinematography एकदम ही डिटेल में सीखनी है और प्रोफेशनल लेवल पे जाना है, उन सभी के लिए हमारे पास एक ऑनलाइन कोर्स है जो हम हर महीने जो है नया बैच शुरू करते हैं। अगर आपको भी इस ऑनलाइन कोर्स में एनरोल करना है तो हमारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दी गई है, इसमें आप एनरोल कर सकते हो।
देखिए ये वीडियो जो है काफ़ी इन्फॉर्मेटिव था। अगर आप इसको यूज़ करें प्रॉपर शादियों में या कोई भी फंक्शन में या शूट में, कहीं पर भी आप उसको इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें इतनी इन्फॉर्मेटिव है तो मुझे समझ में नहीं आ रहा है तो अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं किया है। इस चैनल को सब्सक्राइब करिए क्योंकि ये सीरीज़ बहुत ही लंबी और बहुत ही अच्छी चलने वाली है। At the same time like कीजिए इस वीडियो को, शेयर करिए उन सारे दोस्तों के साथ जिनको जो है Photography Cinematography का ज्ञान प्राप्त करने में इंटरेस्ट है। अब तक के लिए thank you so much connect होने के लिए, और तब तक के लिए मतलब अगले गुरुवार में शाम को छः बजे हम वापस जुड़ेंगे। तो thank you so much, see you soon.